नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में बात करेंगे कि जस्टिन ट्रूडो से लेकर महुआ मोइत्रा तक कौन-कौन रहे साल 2023 के न्यूज़ मेकर। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। खबरों में रही हैं ये हस्तियाँ। जब समाचार बनाने की बात आती है तो 2023 शानदार नहीं रहा है। पूरे 2023 में कुछ चुनिंदा शख्सियत अच्छे और बुरे कारणों से सुर्खियों में रहे। खेल में विराट कोहली से लेकर एआई में सैम ऑल्टमैन और राजनीति में महुआ मोइत्रा तक आइए 2023 के न्यूज़ मेकर्स के बारे में जानें। विराट कोहली। विराट कोहली के लिए सब कुछ योजना के अनुसार चलता रहा। उन्होंने साल की शुरुआत करते हुए वनडे में श्रीलंका के खिलाफ दो शानदार शतक लगाए। सिर्फ 110 गेंद पर एक सौ छियासठ रन की पारी भी इसमें शामिल रही। मार्च में उन्होंने अपना 28वां टेस्ट शतक बनाया और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शानदार एक सौ छियासी रन की पारी की बदौलत भारत ने सीरीज ड्रॉ कराई। जुलाई में कोहली ने अपना उनतीसवां टेस्ट शतक जमाया। यह शतक वेस्ट इंडीज के खिलाफ था, लेकिन मेन अट्रैक्शन पॉइंट तब आया जब उन्होंने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ शतक बनाया और वनडे क्रिकेट में अपने नायक सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों की संख्या को पीछे छोड़ दिया। विराट कोहली ने बीसीसीआई द्वारा पोस्ट किए गए एक वीडियो में कहा कि मेरे लिए यह काफी भावनात्मक बात है। मैं उन्हें अपना आदर्श मानते हुए बड़ा हुआ हूं। मैं भारत के लिए खेलने की इच्छा रखता था। उन्हें खेलते हुए देखना और वनडे में उनके रिकॉर्ड की बराबरी करना मेरे लिए एक अवास्तविक क्षण है। मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं यहाँ पहुंचूंगा, इसलिए मैं खुद को धन्य और आभारी महसूस करता हूँ। प्रिंस चार्ल्स। साल 2023 चार्ल्स के लिए काफी उतार-चढ़ाव वाला रहा। पिछले साल महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु के बाद ब्रिटिश सिंहासन पर चढ़ने के लिए उनका 70 साल का इंतजार देखा, जो इतिहास का सबसे लंबा वेटिंग पीरियड था। नए राजा ने अपने सभी लोगों की सेवा करने की कसम खाई, चाहे वे कहीं भी रहें या जो भी मानते हों। किंग के रूप में चार्ल्स पर सभी की निगाहें थी कि वह कैसा प्रदर्शन करेंगे। जनवरी में उनके बेटे प्रिंस हैरी के संस्मरण स्पेयर का विमोचन हुआ। इस किताब ने राजशाही के कई नकारात्मक परतें दुनिया के सामने रखी और दिखाया कि पिता और पुत्र के बीच संबंधों में किस हद तक खटास आ गई थी। मार्च में चार्ल्स और कैमिला जर्मनी की राजकीय यात्रा पर निकले, जहां वो अपनी मुखर प्रतिष्ठा के अनुरूप जर्मनी की संसद को संबोधित करने वाले पहले ब्रिटिश सम्राट बने। उसी महीने चार्ल्स ने कथित तौर पर अपने बेटे और पत्नी को विंडसर कैसल में अपने फ्रॉगमोर कॉटेज से बाहर जाने के लिए कहा। ऐतिहासिक वेस्टमिनिस्टर एब्बे में उनका राज्याभिषेक किया गया, एक ऐसा स्थान जो अब 40 ब्रिटिश राजाओं के सिंहासन पर बैठने का गवाह है।
सितंबर में किंग चार्ल्स राजकीय यात्रा के दौरान फ्रांसीसी सीनेट कक्ष को संबोधित करने वाले पहले ब्रिटिश सम्राट बने। ब्रिटिश अखबार द गार्जियन की रिपोर्ट के मुताबिक में बोना वेंकेटिया की प्राचीन प्रणाली के तहत मृत लोगों की लाखों पाउंड वसूलने की खबर सामने आई। रिपोर्ट में कहा गया कि चार्ल्स की कई संपत्तियों को अपग्रेड करने के लिए बहुत सारा पैसा पुनर्निर्देशित किया गया था, जिससे मृतक के दोस्तों और रिश्तेदारों में बहुत नाराजगी हुई। दिसंबर शायद साल की सबसे विस्फोटक खबर का गवाह बना, जब रेस विवाद, जिसकी जड़ें ओपेरा के साथ हैरी और मेघन 2020 के साक्षात्कार में थी, इस विवाद ने फिर से जोर पकड़ा। एनेड स्कोबी की एक किताब के डच संस्करण में चार्ल्स और प्रिंसेस कैट के नस्लवादी रॉयल्स के रूप में नामित किया गया था, जिन्होंने हैरी और मेगन से पूछा था कि उनके बच्चों की त्वचा का रंग क्या होगा। इस खुलासे से ब्रिटेन में हंगामा मच गया और यहां तक कि संसद ने हैरी और मेघन से उनकी शाही उपाधियां छीनने के लिए एक विधेयक पेश किया। चार्ल्स निसंदेह उम्मीद कर रहे होंगे कि 2024 उनके और जिस संस्थान का वह प्रतिनिधित्व करते हैं उसके लिए बहुत अधिक सुखद वर्ष होगा। Elon Musk. कई लोगों के लिए 2023 वो साल होगा जब दुनिया के सबसे अमीर आदमी Elon Musk ने Twitter को पूरी तरह से बदल कर रख दिया। प्लेटफॉर्म का मूल्य एक तिहाई गिर गया, विज्ञापनदाता कतराने लग गए, हेट स्पीच और उत्पीड़न बढ़ गया। संभवतः उनका सबसे अजीब व्यवहार जून में आया जब मस्क ने मेटा सीईओ मार्क जुकरबर्ग को केज मैच के लिए चुनौती दी थी और फिर पीछे हट गए। जुलाई में मस्क ने अंततः एक्स से Twitter का नाम रिप्लेस करते हुए उसे प्रतिष्ठित ब्लू बर्ड लोगो को भी चेंज कर दिया। जबकि इस कदम ने कई ब्रांडिंग विशेषज्ञों को आश्चर्यचकित कर दिया। नवंबर मस्क के लिए विशेष रूप से व्यस्त महीना रहा। उन्होंने एक्स पर श्वेत राष्ट्रवादी सिद्धांत का प्रचार करने वाले किसी व्यक्ति से सहमत होकर विज्ञापनदाताओं के साथ बची हुई किसी भी सद्भावना को नष्ट कर दिया। उन्होंने एक निगरानी समूह मीडिया मैटर्स पर भी मुकदमा दायर किया, उन कंपनियों पर ब्लैकमेल का आरोप लगाया जिन्होंने एक्स से अपने विज्ञापन वापस लिए थे। उन्होंने अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट भी फिर से एक्टिवेट कर दिया। जस्टिन ट्रूडो। कुछ लोग इस सूची में जस्टिन ट्रूडो के नाम पर आपत्ति जताएंगे। न केवल वह लगभग दो दशकों से अपनी पत्नी से अलग हैं, बल्कि उन्हें एक अशांत अर्थव्यवस्था और अपने लोगों का जीवन यापन की लागत और आवास संकट से जूझना पड़ा है। विदेश नीति के मोर्चे पर हालात यकीनन और भी बदतर रहे हैं, जहां ट्रूडो ने सरे में आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के पीछे भारत पर आरोप लगाया था, जिसे नई दिल्ली ने गुस्से से नकार दिया। इस घटना के बाद से ही दोनों देशों के बीच दरार पैदा हो गई। ट्रूडो 2015 से कनाडा की सत्ता पर काबिज हैं, अनिश्चित राजनीतिक भविष्य की ओर भी देख रहे हैं। कई सर्वेक्षणों से पता चला है कि ट्रूडो अपने प्रतिद्वंदी कंजर्वेटिव नेता पियरे पाइलिवरे से पीछे हैं और जनता और उनकी अपनी पार्टी के सदस्य चाहते हैं कि वह पद छोड़ दें। अगला साल कनाडाई प्रधानमंत्री के मेक और ब्रेक सिचुएशन वाला हो सकता है। Narayan Murthy. Narayan Murthy की राय को लेकर सभी की राय एक है।
आप वह जानते हैं जहां अरबपति और इन्फोसिस के संस्थापक ने भारत के युवाओं को सप्ताह में सत्तर घंटे काम करने के लिए कहा था। मूर्ति ने इन्फोसिस के पूर्व सीएफओ मोहनदास पई से बात करते हुए युवाओं से चीन, जापान और जर्मनी के साथ तुलना करते हुए देश के लाभ के लिए काम पर अतिरिक्त घंटे लगाने का आग्रह किया। मूर्ति ने कहा कि भारत की कार्य उत्पादकता दुनिया में सबसे कम में से एक है। जब तक हम अपनी कार्य उत्पादकता में सुधार नहीं करते, हम उन देशों के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाएंगे जिन्होंने जबरदस्त प्रगति की है। मूर्ति की टिप्पणियों पर देश भर में अंतहीन चर्चा हुई और प्रिंट और टेलीविजन डिबेट्स भी सामने आई, जबकि व्यापारिक नेताओं ने मूर्ति की राय को सही ठहराया। स्वास्थ्य सेवा और सफेदपोश नौकरियों में काम करने वाले कई लोग कहीं अधिक अस्पष्ट और नकारात्मक भी दिखे। Mahua Moitra. Mahua Moitra के लिए भी एक भयानक भयानक अच्छा नहीं, बहुत बुरा साल रहा। इसकी शुरुआत उनके धुर विरोधी भाजपा सांसद निशिकांत दुबे द्वारा उन पर संसद में सवाल पूछने के बदले रिश्वत लेने के आरोप लगाने से हुई। दुबे ने मोइत्रा के पूर्व साथी वकील जयंत अनंत देहाद्राई के एक पत्र का हवाला दिया। मोइत्रा एक समिति द्वारा जांच के बाद लोकसभा से निष्कासित कर दिया गया था। रिपोर्ट में कहा गया है कि अवैध परितोषण स्वीकार करने के आरोप स्पष्ट रूप से स्थापित और निर्विवाद हैं। संसद में घुसपैठिए। अब तक भारत में हर कोई यह कहानी जानता है। तेरह दिसंबर को वो व्यक्ति संसद में घुस आए, नारे लगाए और कनस्तरों की पीली गैस भी छोड़ी। इस बीच दो अन्य लोगों ने संसद के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। संसद पर हमले की बाईसवीं बरसी पर यह चौंकाने वाला उल्लंघन हुआ, जिससे अंततः सांसदों ने ही दबा दिया। कुछ क्षणों के लिए देश भर में कई लोगों को यह डर सताने लगा कि एक बार फिर सब बुरा घटित हो गया है। चार लोगों डी मनोरंजन, सागर शर्मा, नीलम और अनमोल शिंदे को तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया। सैम ऑल्टमैन। सिलिकॉन वैली और वॉल स्ट्रीट के निवेशकों के प्रिय अत्याधुनिक तकनीकी कंपनी ओपन एआई में पर्दे के पीछे का नाटक 2023 की सबसे अजीब कहानियों में से एक है। चैट जीपीटी के मूल निर्माता ओपन एआई ने घोषणा की कि उसने सैम ऑल्टमैन को कंपनी के सीईओ और सह संस्थापक के पद से नवंबर में हटा दिया है। ओपन एआई ने एक बयान में बताया कि बोर्ड द्वारा एक विचारशील समीक्षा प्रक्रिया का पालन किया गया, जिसके बाद निष्कर्ष निकाला गया कि वह बोर्ड के साथ अपने संचार में लगातार स्पष्ट नहीं थे, जिससे उसकी जिम्मेदारियों का पालन करने की क्षमता में बाधा आ रही थी। बयान में कहा गया है कि इसकी मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी मीरा मुराती अंतरिम सीईओ का पद संभालेंगी और ओपन एआई एक स्थायी सीईओ तलाशेगा। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।